मुझसे मेरे ससुर पूछे कि तुम्हारा फर्स्ट नाइट कैसे बीता?
ससुर ये बात पूछेगा, वो तो बाप के समान होता है ना।
जी हाँ। सर
क्या लगता है कि भाई-बहन में भी संबंध बनता था?
बिल्कुल बनता था सर, बिल्कुल बनता था।
बनता था?
जब हम मैंने उनसे बोला कि आप मतलब मेरे ससुर हैं, तो बोला कि ससुर मुझे मत समझो, तुम मुझे समझो कि हम तुम्हारे एक दोस्त के हैसियत से तुमसे पूछ रहे हैं।
हुँ।
अप मेरी सास ने बोला कि तुम दोनों पति-पत्नी साथ में सोओगे और मेटी मेरी बेटी अकेले सोएगी।
हुँ। हुँ।
जी, जी।
मतलब सोए हुए हैं और आपके जो ससुर जी हैं रूम में घुस जाते थे।
जी हाँ, घुस जाते थे। 1-2 बार तो मेरे हसबैंड के साथ हम लोग सोए हुए थे, तब उस टाइम में घुस गए थे, तो हम लोगों का वीडियो बना रहे थे।
वीडियो बना रहे थे आप दोनों का?
जी, जी।
मतलब आपको अपने पति पे गुस्सा नहीं आता था कि कैसे पति हैं आप, अपनी पत्नी को बोलते हैं कि अ, ससुर के साथ सो जाओ? मतलब खाने में दवा मिलाया जाता था।
जी हाँ, क्या नहीं। जी, खाने में दवा मिलाया गया और उसके बाद मतलब मुझसे मेरे साथ ज़बरदस्ती भी किए।
ज़बरदस्ती क्या किए?
मेरे साथ मतलब फिज़िकल रिलेशन बनाया, उसका अपनी बुआ के बेटी के साथ संबंध है, मेरे जो छोटका देवर है उसका अपनी बुआ के छोटकी बे बुआ के साथ उसका भी संबंध है।
तो आपके यानी कि पूरा का पूरा परिवार ही सत्यानाश परिवार जा रहा है। एक बहन, एक भाई साथ में सोते हैं, उसके बाद संबंध भी बनाया जाता है और अपनी पत्नी को किसी और कमरे में सुलाया जाता है।
जो ससुर बहू पे पर गंदी नज़र रखता है, जिसको मतलब दहेज के लिए उसके घर से मार-पीट के निकाल दिया, वो सारी 3-3 बेटियों की शादी करनी है।
मत
अपनी बेटियों की शादी करने के कारण उन्होंने मेरा जीवन बर्बाद कर दिया, मेरी सा जी हाँ, वहाँ बोला और वहाँ उनके चाचा और पापा मेरे साथ मतलब ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते थे।
आपके पति बोल रहे हैं ऐसा? हुँ। नमस्कार दोस्तों, आए दिन आप लोग खबरें सुनते होंगे कि महिलाएँ काफ़ी ज़्यादा प्रताड़ित होती है, कभी किसी और के साथ संबंध में जाता है तो किसी और से प्यार हो जाता है। लेकिन आज का जो मामला बिल्कुल अलग है क्योंकि हम लोग कई सारे टीवी में चैनल में देखते हैं कि ससुर बहू के साथ संबंध बनता है। लेकिन आज साक्षात देख सकते हैं कि यहाँ पर एक महिला बैठी हुई है जिसके साथ बहुत ही बड़ा घटना हो चुका है। क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम गुंजा है।
कहाँ घर है आपका?
मेरा घर ऐसे मायका जितवारपुर हुआ और ससुराल मुबारकपुर।
हुँ, क्या हुआ है आपके साथ?
मुझे दहेज के लिए बहुत प्रताड़ित किया गया और दहेज के साथ-साथ ये भी मतलब प्रताड़ित किया गया मानसिक रूप से कि मैं अपने छोटका ससुर के साथ रिलेशन में रहूँ और ये मेरे हसबैंड भी चाहते थे, मेरे ससुर दोनों ससुर और मेरी सास भी चाहती थी, कि अपनी दूसरी बेटियों की शादी करने के लिए उसने उन्होंने मेरा मतलब जीवन खराब कर दिया।
अच्छा। कौन बोला ये बात? हुँ। मतलब आपके जो पति है वो बोलते थे कि ससुर के साथ संबंध बनाओ।
जी, वो बोलते हैं जैसे तुम मेरे साथ में रहा करती हो ना, जैसे तुम मुझे उठाती हो, मेरे साथ में बिहेवियर किया करते हो, ठीक वैसा ही उनके साथ म मैंने उनका विरोध किया, जिसके कारण मतलब मार-पीट के मुझे वहाँ से निकाल दिया गया।
सस हुँ। हुँ। हुँ, कहने का मतलब ये सब पूरा मामला दहेज के कारण है?
जी, दहेज के कारण और बोला जाता था कि हाँ, मेरे ननदों का शादी करवाने के कारण, कि हम छोटका ससुर से रिलेशन में रहेंगे और उनसे पैसे चीज़ लेके अपने ननदों का विवाह केव करवाएँगे।
हुँ। हुँ। अच्छा ये शादी के कितने दिनों बाद ये सब पता चला आपको कि ये सब होने लगा आपके साथ?
जी, ऐसे तो मतलब शादी के दूसरे दिन ही मतलब मुझे मुझसे मेरे ससुर पूछे कि तुम्हारा फर्स्ट नाइट कैसे बीता?
ससुर ये बात पूछेगा, वो तो बाप के समान होता है ना।
जी हाँ। सर बाप के समान होता है पर बाप मानता है वो हम लोग ना लड़कियाँ ना बाप मानती है, लेकिन ससुर बेटी मानता है किस किसी को नहीं मानता।
हाँ। हुँ।
वो एक लड़की को लड़की ही मान ले सबसे बड़ी बात है।
अच्छा, फर्स्ट नाइट का जैसे बात कर रहे थे आपके ससुर जी, तो आपके पति के साथ तो फर्स्ट नाइट सुहागरात मना होगा?
जी। जी हाँ।
तो उसके मतलब ये जो सुहागरात मनाती है बात आपके ससुर पूछ रहे हैं कि सुहागरात कैसा मना?
जी हाँ, कैसा मना? तुम बता मुझे एक दोस्त समझ के बताओ।
हुँ।
तो मैंने उनसे बत बोला कि मतलब आपसे हम कैसे बोल सकते हैं? आप ये गंदी बात हमसे क्यों पूछ रहे हैं?
आपको अजीब नहीं लगा ये सवाल किया गया आपसे तो?
जी, हमको अजीब लगा पर वो हँस रहे थे। मैं मैंने उनसे बोला कि आप मतलब मेरे ससुर हैं, तो बोला कि ससुर मुझे मत समझो, तुम मुझे समझो कि हम तुम्हारे एक दोस्त के हैसियत से तुमसे पूछ रहे हैं, अपन तुम अपना दिल का हाल मुझसे शेयर कर सकती हो।
हुँ। हुँ। हुँ।
नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपसे कुछ भी नहीं बोलूँगी और ये बात मैंने अपने हस्बैंड से भी बोला और सास से भी बोला।
हुँ।
तो वो लोग मानो मेरा हँसी उड़ा रहे हो, मेरा हस्बैंड भी हँसने हँस के बोलने लगे कि ठीक है तो तुम बता दो, क्या दिक्कत है बताने में? तो मेरे ही उनसे थोड़ी-सी बहुत झड़प भी हुई और मैंने बोला कि ठीक है तो आप ही बता दीजिए। तो उसके बाद मेरे हस्बैंड ने अपने अफेयर के बारे में बताया, मुझे शादी के दूसरे अपने मेरे हस्बैंड ने ही बताया।
कौन बताया? मतलब आपके हस्बैंड का कहीं और चक्कर था आपकी शादी होने से पहले?
जी हाँ, शादी होने से पहले उनका उनकी बुआ की लड़की के साथ संबंध था और उन्होंने खुद से बताया भी अ, प्लस उस उस लड़की से मुझे मिलवाया भी सामने से और मेरे साथ फ़ोटो भी लिए हैं, कि शादी के दिन हम लोगों का फ़ोटो लिया गया था, कि देखो यही है मतलब लड़की।
हुँ। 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 जब वो शादीशुदा थे आपके पति तो फिर आपसे क्यों शादी किए हैं?
नहीं, मेरे स पति शादीशुदा नहीं थे, वो जिससे प्यार करते थे उनकी बुआ की लड़की, वो शादीशुदा थी, उससे प्यार करते थे वो शादी से पहले।
हुँ। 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 मतलब शादी नहीं हुआ था, प्यार करते थे।
जी हाँ, उससे मतलब रिश्ता था उनका, शारीरिक भी रिश्ता था और ऐसे भी वो बोल जब बोले कि हाँ, हम प्यार करते हैं, तो मैंने उन बातों को गौर नहीं किया, हमने सोचा मज़ाक में बोल रहे हैं।
अच्छा। हुँ। हुँ।
फिर दूसरे दिन उनकी माँ ने भी मुझसे यही बोला कि तुम तुमको बसने नहीं दूँगी।
क्यों नहीं बसने दूँगी?
कि मनीष की दूसरी शादी करवाऊँगी।
क्यों? क्या रीज़न क्या है?
वो च बोलती थी कि तुम्हारे बाप ने कुछ नहीं दिया, जबकि मेरे पिता ने सब कुछ दिया था।
कितना दहेज का डिमांड था?
मेरा दहेज मतलब ऐसे डेढ़ 2 लाख रुपए दिए गए हैं, ज़्यादा नहीं दिए बस डेढ़ 2 शादी के टाइम यही था, उसके बाद वो लोग बोलने लगे कि 2 लाख रुपए और लाओ और चार चक्का गाड़ी लाओ।
डिमांड कितना था? हुँ, ये पहले डिमांड नहीं था, शादी के बाद ये डिमांड हुआ।
जी हाँ, और शादी में भी जो-जो डिमांड किया गया था, जितना चीज़ वो लोग बोले सब चीज़ दिया गया, सिर्फ़ पलंग छुड़ा के, हर एक चीज़ दिया गया है मुझे।
तो कहने का मतलब है ससुर के साथ आप संबंध बना लीजिएगा तो क्या वो दहेज का विष पूरा हो जाएगा?
दहेज का भी हो जाता और हम बस भी जाते हैं।
हुँ।
दहेज तो वो मेरे पापा से बोलते थे कि और भी पैसे माँग के लाया करो कि मेरी बेटी 3-3 बेटियों की शादी करनी है। अपनी बेटियों की शादी करने के कारण उन्होंने मेरा जीवन बर्बाद कर दिया, मेरी सास, मेरे ससुर और मेरे हस्बैंड ये चारों मिलके। यहाँ इतना मुझे प्रताड़ित किया गया कि जब मैं प्रेग्नेंट हुई, यहाँ पे ही प्रेग्नेंट हुई तो मेरा हस्बैंड दिल्ली से आके मेरे घर पे आया और साथ में दवाई लेके आया था और मुझे दवाई दे दिया गया, मेरे पति का।
हुँ। हुँ। वो बच्चा किसका था? पति का था, माने यानी कि संबंध बनाने का प्रयास किया लेकिन हुआ वो चीज़ मुकाम नहीं हुआ हासिल हुआ उनको।
नहीं, यहाँ पे जो मेरे हस्बैंड थे मनीष कुमार, मुझे मतलब मुझे उन्होंने ही प्रेग्नेंट किया था और दिल्ली में जब हम प्रेग्नेंट हुए, तो भी मेरे हस्बैंड ने ही किया था, पर मेरे हस्बैंड ने उस बच्चे को कहा कि वो बच्चा उनका नहीं, उनके चाचा या पापा का है, क्यों जी हाँ, वहाँ बोला और वहाँ उनके चाचा और पापा मेरे साथ मतलब ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते थे।
हुँ। हुँ। मतलब आपके पति बोल रहे हैं ऐसा? हुँ, यानी कि मतलब चाचा-पापा सबका मतलब आपकी गलत निगाहें थी आप पर।
जी। जी हाँ, वो शुरू से वो लोग चाहते थे मेरे पास जो हस्बैंड है मुझे फ़ोर्स करते थे कि तुम चाचा से बात करो, चाचा बता हम पूछ मैं उनसे पूछती थी कि ऐसा क्या कारण है कि आप मुझे फ़ोर्स क्यों करते हैं कि मुझे बात करना होगा, वो भी चाचा से मैं डेली-डेली क्या बात करूँ?
हुँ।
मैं बहू हूँ, ससुर से क्या बात करूँगी?
तो अब आपको अपने पति पे गुस्सा नहीं आता था कि कैसे पति हैं आप, अपनी पत्नी को बोलते हैं कि अ, ससुर के साथ सो जाओ?
जी, हम बोलते थे, तो बोलते थे तो क्या हो गया? तुम जैसे रहती हो तुम सब कुछ तुमको करेंगे च चाचा। फिर
मतलब आपकी उसके नज़र में रखेल है।
यही तो अगर दूसरा अगर दूसरा हस्बैंड रहता, कोई दूसरा कोई मतलब मर्द रहता, तो या तो मुझे 2 थप्पड़ मार के वहाँ से हटा देता, खुद अलग लेके रह लेता या फिर उन अपने पापा और चाचा को अलग कर देता।
हुँ। हुँ। हुँ, ये कैसा फैमिली में आप शादी कर लिए, आपको कुछ पता नहीं था पहले से क्या?
जी नहीं, मुझे पहले से नहीं पता था कि मेरे हस्बैंड का मेरी अपनी ही बुआ की बेटी से अफेयर है और मेरे छुटका
बुआ की बेटी के साथ अफेयर मतलब बहन के साथ अफेयर हो गया।
जी हाँ, यहाँ तक ले अपने दिल्ली में उनके मेरे जब प्रेग्नेंट हुई थी त जून-जुलाई में हुई थी, तब उनके उन्होंने अपनी बहन को बुलाया दिल्ली में, तो उनके दे माँ ने उनसे कहा कि तुम दोनों साथ में सोओगे और मेरी बेटी अकेले सोएगी।
हुँ। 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 कौन कहा? क्या बोले?
मेरी सास ने बोला कि तुम दोनों पति-पत्नी साथ में सोओगे और मेटी मेरी बेटी अकेले सोएगी।
हुँ। हुँ। हुँ।
तब से जब उनकी बेटी दिल्ली गई थी, तब से मेरे हस्बैंड और मेरी ननद एक साथ सोया करते थी हॉल में।
भाई-बहन भाई-बहन साथ में सोते थे?
जी हाँ। जी हाँ, जबकि वो बच्ची नहीं थी जो रहता कि 10 साल 15 साल की लड़की है तो कोई बात है, ज जवान लड़की थी 20 22 ब अ, 22-23 साल की लड़की।
कितना साल की होगी? मतलब आपको अलग करके भाई-बहन साथ में सो रहे हैं, आप फिर कहाँ सोती थी?
जी हाँ, रात मैं रूम में सोती थी।
अकेले?
जी हाँ, मैं रूम में अकेले सोती थी और उस टाइम मेरे प मेरे ससुर को ये जो थाना वाले हैं ना उन्होंने हल हटा दिया था और वही दोनों भाई-बहन अकेले रू अ, हॉल में सोते थे।
हुँ।
सुदर ए सुदर्शन पार्क 155 सेकंड फ्लोर पे।
क्या लगता है कि भाई-बहन में भी संबंध बनता था?
बिल्कुल बनता था सर, बिल्कुल बनता था।
बनता था?
जब हम जा जाते थे तो हम वो लोग ह मतलब हमको मतलब हटा देते थे कि तुम जाओ अंदर सो, जब सो रही हो तो अंदर सो। अरे क्यों हम अंदर क्यों सोए?
हुँ।
या तो आप भी और अंदर आइए। तो नहीं
तो आपको जो अलग सुलाया जाता था तो आप कहते नहीं थे कि आपको हम हमको अलग क्यों कर रहे हैं आप?
जी, वो बोलते थे कि तो क्या हो गया? तुम सोओ, तुम्हारे तुम्हारे लिए अ, रूम है अंदर तुम हम लोग बाहर सो रहे हैं तो
तो आप चिल्लाते नहीं थे कि आप दोनों क्यों साथ में सो रहे हैं?
जी, हम लोग का झगड़ा होता था, तो बोलते थे कि तो झगड़ा करने से क्या होगा?
हुँ।
मम्मी बोली है कि तुम मतलब ये अकेले सोएगी, हम तुम हम दोनों साथ में सोएँगे।
देखिए दोस्तों, किस प्रकार से यहाँ पर रिश्ता को शर्मसार किया जा रहा है। एक बहन एक भाई साथ में सोते हैं, उसके बाद संबंध भी बनाया जाता है और अपनी पत्नी को किसी और कमरे में सुलाया जाता है और भाई-बहन मिलकर के संबंध बनाते हैं। यहाँ तक कि ससुर के साथ भी संबंध बनाने का प्रयास किया जाता है। और आगे क्या हुआ?
और उसके बाद जो मेरे हस्बैंड के सामने मेरे जो मनीष कुमार पति हैं, मेरे हस्बैंड के सामने मेरे ससुर बोलते थे क्या आए दिन कि पहले तो अ, अकेले में बोलते थे कि मेरे साथ ये मतलब मेरे साथ संबंध बना ले, मेरा लाड़ खा ले और धीरे-धीरे उनका इतना भटंग खुल गया ना कि अपने बेटे त तक के सामने कहने लगे।
हुँ।
तो मैं मेरा पति उनको नहीं रोकता था, कभी ये बोला ही नहीं कि हाँ, पापा तुम काहे ऐसे बोल रहे हो? मतलब मेरे होते मेरी बीवी को गंदी नज़र से क्यों देख रहे हो?
हुँ।
दूसरा लड़का रहा था तो या तो मेरा उम, तोड़ देता या फिर पति का अपने बाप का मुँह तोड़ देता कि हाँ, मेरे हो जीते जी तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो मेरी बीवी का?
मुँह तोड़ देता है। हुँ। हुँ।
तब उसका ईगो हर्ट नहीं करता है और हम फ़ोन करते थे तो बोलता था तुम मुझे फ़ोन करोगी ना तो हम आत्महत्या कर लेंगे।
कौन बोला?
मेरा हस्बैंड बोलता था।
अच्छा।
जी, वो नहीं चाहता था कि हम उसको फ़ोन करें चाहे कुछ भी करें।
हुँ।
रात-रात भर गायब रहता था।
अच्छा, कभी ससुर के साथ संबंध बना आपका?
जी नहीं, कभी मेरा कभी नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
कभी नहीं बना? चाचा के साथ?
जी नहीं, ज़बरदस्ती 1-2 बार उसके चाचा ने किस किया, मेरे पति के नहीं जी हाँ, नहीं रहने पे, जिसका हमने विरोध किया तो मुझे थ जो 4 थप्पड़ मेरे हस्बैंड के द्वारा ही पता मारा गया कि काहे मुझे मारा गया कि काहे तुम विरोध करो जैसा वो बोल रहे हैं जैसे तुमको क्या करने में क्या जाता है?
किस किया? हुँ। किसको मारा गया? हुँ।
कि पापा, चाचा जैसे तुमको रखना चाहते हैं हम नहीं करेंगे मतलब
मतलब पापा मतलब बाप कहीं न कहीं बेटी के साथ बेटी के समान ल को लोग संबंध बनाता है क्या?
सब बेटी कोई नहीं मानता है, बहू को सिर्फ़ बहू ले मतलब ये लोग सोचता है, जिसको मन करता है, जो जैसा करना चाहता है करता है।
हुँ।
आए दिन मुझे मतलब पति तो हाथ छोड़ता ही था।
हुँ।
मैं आए दिन मेरे ससुर भी मुझ पे हाथ उठाते, यहाँ तक पति के सामने भी हाथ छोड़ता था।
मतलब पति आपके प ऊपर हाथ छोड़ते थे और ससुर भी हाथ छोड़ते थे, यहाँ तक कि ससुर आपके साथ गलत संबंध बनाने का प्रयास किए यानी कि किस-उस भी कर दिए।
जी हाँ। जी हाँ, जिसका विरोध हम किया, हम बोले कि आप आप लोग कीजिएगा ना, यहाँ तक मेरा मोबाइल का नंबर भी मेरे ससुर लोग दूसरा-दूसरा को दे देते कि तुम दूसरा कोई फ़ोन करता था कि हम तुमसे बात करेंगे, लेकिन मेरे पास किसी का भी अब नंबर आ गया ना, हम थाने में दे देंगे।
हुँ। तो आपको डर नहीं लगता था कि आपके पति कैसे हैं, ससुर जी कैसे हैं, सासू माँ कैसी, उस घर में आप कैसे गुज़र-बसर कर रही थी? डर नहीं लगता था?
सर हम बिल्कुल डर लगता था, हर वक़्त डर लगता कि कब मेरे साथ क्या कब क्या हो जाए मैं नहीं जानती थी।
हुँ।
इसलिए मैं हमेशा खिड़की दरवाजे खुला रखती, बस जो मेन दरवाज़ा होता था वही लॉक रखती थी। जब भी मेरे छोटका ससुर रूम में आते थे ना, तो सीधे मेरे रूम में आके चले जाते थे।
कौन?
जो मेरे स छोटका ससुर आनंद सोनी है वो।
डायरेक्ट रूम में घुस जाते थे।
जी हाँ, डायरेक्ट रूम में जाता था, बोलता था कि तुम कुछ जब मैं घर में आ जाऊँ ना ये बात दिल्ली की है, जब मैं दिल्ली में मतलब रूम में आ जाऊँ ना तुम कुछ भी मत किया करो, मेरे सामने ही बैठे रहो, हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे कि आपको जो कुछ भी बोलना है आप हॉल में चलिए, बैठिए, बोलिए, हम आप सब बात सुनेंगे, लेकिन मेरे रूम में नहीं, आप बाहर चलिए।
हुँ। तो कभी अगर ऐसा होता कि चाचा के साथ आपका संबंध बन रहा होता या ससुर के साथ संबंध बन रहा होता, तो पति तो चुपचाप देख रहा होता।
जी हाँ, वो वो उल्टा मुझ पे ही इल्ज़ाम लगाता, ऐसे ही मुझ पे इल्ज़ाम लगाता था।
पति तो कुछ नहीं बोलेगा।
जी, आए दिन बोलते
इल्ज़ाम क्या लगाएगा? वो तो चाहता ही था ना कि संबंध बने।
जी हाँ, वो अ, यहाँ तक अपने बच्चे तक को उसने नहीं छोड़ा। उस उसने बोला कि वो बच्चा उसका नहीं, उसके पापा या चाचा का।
बच्चा हो चुका था।
नहीं सर, अभी 2 या 2 महीने से कम ही मतलब था पेट में।
भाई तो आपका ससुर के साथ संबंध बना ही नहीं, चाचा के साथ संबंध बना ही नहीं, तो फिर बच्चा कैसे हो गया उसका?
मेरा सिर्फ़ मेरे पति से संबंध बना था।
तो फिर पति का ना बच्चा है।
जी, वो नहीं मानता था क्योंकि आए दिन उसके चाचा और पापा गंदी हरकतें करते थे, गंदी-गंदी बातें बोलते उसके सामने ही बोलते थे।
हुँ।
यहाँ तक ले मेरे हस्बैंड को मैंने ये भी बताया कि देख उनको रिकॉर्ड करके सुनाया कि उनके चाचा बोल रहे थे कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, ये सब बातें मैंने सुनी। मेरे हस्बैंड उस पे भी कोई रिएक्शन नहीं दिया और उल्टा मुझे मारा गया कि तुम ये सब बातें रिकॉर्ड करके मतलब हम उनका मतलब सब लोगों को सुनाना चाहती हो।
इसका मतलब तो ये हुआ ना कि वो जो उसके जो बाप है, लड़का के जो बाप मनीष के जो बाप है, वो अपने बेटे को बोला होगा कि हम तो तुम्हारे घरवाले के साथ संबंध बना लिए हैं।
जी।
तभी ना वो श्योर के साथ बोलता है कि बच्चा आपका है।
वो हो सक पता नहीं, ये तो हम नहीं बता सकते लेकिन मैंने उनसे बोला कि ठीक है, आपको ऐसा शक है, तो जब पहले तो मुझे मेरी उनसे झगड़ा हुई कि आप आपका हम मैंने सोचा बोला कि आप ऐसा सोचते हैं, आपके हम मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, आप ऐसा करते हो, कि आपको नहीं विश्वास है, तो चल के डीएनए टेस्ट करवा लीजिए।
हुँ।
तो बोले कि मैं कुछ नहीं जानता।
हुँ।
और उसके बाद मतलब ये 2-4 दिन बाद से मतलब कुछ-कुछ खाने के लिए लाने लगे, जबकि मेरे लिए कभी कुछ नहीं लाते थे।
हुँ। कौन लाने लगे?
मेरा हस्बैंड मनीष कुमार।
क्या लाते थे खाने में?
जी, त नहीं ये जूस लाते थे और कुछ जैसे कि मोमो हो गया, बर्गर हो गया, ये सब कुछ-कुछ खाने के लिए लाने लगे। मुझे भी नहीं पता था कि क्या उसमें क्या डाल के ला रहे हैं, क्या नहीं।
मतलब खाने में दवा मिला जाता था?
जी, खाने में दवा मिलाया गया और उसके बाद मतलब मुझसे मेरे साथ ज़बरदस्ती भी किए।
ज़बरदस्ती क्या किए?
मेरे साथ मतलब फिज़िकल रिलेशन बनाया।
तो, तो आपके पति ना है।
जी हाँ, लेकिन पे तब प्रेग्नेंट थी ना।
हाँ, मतलब प्रेग्नेंट में आपके साथ संबंध बनाया गया?
जी, अद जी, और ज़बरदस्त मतलब जब मेरे बहुत ब्लीडिंग होने लगा तो मैंने उनसे बोला कि मैंने बोला उनसे कि मतलब मुझे डॉक्टर के पास ले चलो, मुझे बहुत पेट में दर्द हो रहा है, जिसके कारण मेरा अबॉर्शन भी हो गया।
इधर
मैं रो जी हाँ, मैंने मैंने बहुत ब्लीडिंग मैं मतलब मछली की तरह उसके सामने तड़प रही थी।
अबॉर्शन हो गया?
मैंने बो
यानी कि आपके साथ दवा खिला करके आपके साथ संबंध बनाया जाता था।
जी।
यही ना?
जी, उ दवाई the जूस के थ्रू देते थे कि मेरा बच्चा मतलब ना रहे।
अच्छा, कितने साल का रिलेशनशिप आपका था? कितने दिन के बाद आप चले आए फिर नहीं रहा?
जी, हम मेरा जी लगभग डेढ़ साल तक हम वहाँ रहे, 1 साल 8 महीने।
1 साल 8 महीने रहे अपने ससुराल में?
नहीं, मतलब लगातार अपने पति के साथ दिल्ली में 8 महीने रहे।
8 महीने रहे।
जी, और यहाँ गाँव में जनवरी से शादी हुई तो फरवरी माह में मुझे यहाँ भेज दिया, मेरे हस्बैंड ही लेके मुझे यहाँ आए थे। फिर मार्च के मंथ में मेरे हस्बैंड होली में मेरे यहाँ आए थे, होली मनाने, तब दवाई लेके आए थे।
आपको नहीं लगता है कि आप किस घर में चली गईं? आप अच्छा सासू माँ आपकी कैसी थी?
जी, मेरी सास में जो कारण हो रहा है मेरे सास के और छोटका ससुर के नाजायज़ रिश्ते के कारण हो रहा है।
अच्छा, सासू माँ को अजीब नहीं लग रहा था कि उसके पति बहू के साथ संबंध बना रहे हैं?
नहीं, वो उनको वो लोग यही चाहते थे ना कि हम मतलब सबके बन के रहें तो मेरा घर बस सकता है, अन्यथा नहीं। अ, जो हम काम नहीं किए हैं ना, उस कारण मेरा मतलब मेरा घर उजड़ गया और और मेरा पति सही रहता तो दूसरा कोई बोल बोल देता कि हाँ, ये बच्चा गंदा है।
एक आप किधर
मेरी आए दिन मेरी ननद जिसका नाम निशा है, वो फ़ोन करके मैसेज करके गंदी-गंदी बातें बोलती है कि उस बच्चे को खून गंदा खुद मैंने उससे बोला कि जितना गंदा बोलना है अपने भाई के सामने बोलो और जिसका अ, गंदा खून है तो वो समझे।
आपका पति कैसा है कि मतलब बहन के साथ संबंध बनाता है?
वो अच्छा रहता तो मतलब आज तक ऐसा कुछ नहीं होता, वो भी गंदा है। उसका अपनी बुआ के बेटी के साथ संबंध है, मेरे जो छोटका देवर है उसका अपनी बुआ के छोटकी बे बुआ के साथ उसका भी संबंध है।
यानी कि पूरा का पूरा परिवार ही सत्यानाश परिवार है।
जी, बिल्कुल और आजकल मेरी जो ननद है निशा, दिल्ली में भी वो भी धंधे करती है छोटा जी, बिल्कुल करती है।
धंधे करती है आपकी ननद?
जी हाँ, वो लोग दे दिल्ली में वही काम ही कर रहे हैं लोग। मेरे जो छत अ, प ह छ छोटका ससुर है आनंद सोनी और रात-रात में गायब रहता था, दिन अ, पैसे लाता है, 12 बजे के बाद वो कहाँ जाता है डी कहता है लोग डीजे में जा रहे हैं। मेरा पति भी जाता था और उस दंतल में ढकेलने वाला मेरा छोटका ससुर है।
आप शादी करके उनके घर पर गई थी कि कोई और ही जगह चली गई थी कि पूरा परिवार?
फ़ै फैमिली में जा रहे हैं, पर जाने के बाद पता चला कि हम स किस फैमिली में आ गए हैं। आए दिन ही डर रहता, मेरा पति रूम लॉक करने नहीं देता था।
क्यों?
कि वो बोलता था कि मेरे पापा को ज़रूरत लगेगी तो वो कैसे मतलब
पापा का ज़रूरत लगी क्या मतलब?
ये बात नहीं मुझ मैंने भी पूछा था कि पापा को रात में क्या ज़रूरत लगता है? हो सकता है कोई चीज़ की ज़रूरत हो लेकिन उस रूम में है क्या कि पापा को ज़रूरत लगा तो नहीं, नहीं बंद करने देते थे। और रात को सोए हुए में उनके पापा हाँ, मेरे रूम में भी घुस जाया करते थे।
हाँ, आप मतलब सोए हुए हैं और आपके जो ससुर जी रूम में घुस जाते थे।
जी, जी। जी हाँ, घुस जाते थे। 1-2 बार तो मेरे हसबैंड के साथ हम लोग सोए हुए थे, तब उस टाइम में घुस गए थे, तो हम लोगों का वीडियो बना रहे थे।
वीडियो बना रहे थे आप दोनों का?
जी, जी।
मतलब पति-पत्नी का वीडियो बनाया जा रहा था।
जी, और यहाँ तक कि मेरा हसबैंड भी वीडियो बनाता था।
किस बात का वीडियो, किस टाइप का वीडियो बनाते थे?
सिर्फ़ गंदे वीडियो जो हम हसबैंड वाइफ जब साथ में थे तब का वीडियो।
मतलब आप दोनों संबंध बना रहे हैं तो वीडियो बन रहा था उसका।
जी, मेरा हसबैंड खुद बनाता था।
ब्लैकमेलिंग करता था क्या?
उस टाइम नहीं कर रहा था लेकिन अब वही उसी वीडियो का मतलब हमको धमकी दिया दिया जा रहा है।
मतलब उसके पास वीडियो है इसका मतलब।
जी, उनका पास वीडियो है, तभी तो वो मुझे धमकी दिया मेरे छोटका ससुर धमकी दे रहा है।
तो आप कभी रोके नहीं कि आप वीडियो क्यों बना रहे हैं? आप तो मेरे पति है ना, तो पति क्यों वीडियो बना रहा है भाई?
जी, मैंने हमेशा रोका, 2-3 बार तो मैंने डिलीट करवा दिया सामने में, कि आप नहीं डिलीट करोगे तो आपके हॉस्पिटल जहाँ काम का मैं सबको उसे बता दूँगी।
हुँ। हुँ, तो अब आप चाहती क्या हैं, ये बताइए?
हम अब न्याय चाहते हैं कि चाहते हैं या तो मेरा घर बसे या फिर जैसे मुझे अलग किया गया है वैसे ही मतलब सबको सज़ा मिले।
किस टाइप का न्याय चाहते हैं?
जो-जो चीज़ इनको कठोर से कठोर सज़ा मिले, जो ससुर बहू पे ऊपर गंदी नज़र रखता है, जिसको मतलब दहेज के लिए उसके घर से मार-पीट के निकाल दिया, वो सारा सामान गहने-वहने सब छीन लिए गए।
कै कैसी सज़ा मिले? मत कहने का मतलब है कि दहेज में कमी हुआ तो आपको शरीर शरीर बेचना पड़ रहा है, उस घर में।
जी, दहेज में हम मेरे तरफ से कोई कमी नहीं, मेरे घरवालों की तरफ से कोई कमी नहीं की गई। यहाँ तक ले सर जि जितना मतलब शादी में भी खर्चा हुआ, आए दिन वो लोग बोलते थे कि भई मेरे पापा से फ़ोन करके कि आप सब कर दीजिए, हम पैसे जाके दे देंगे। जब शादी के दिन आया तो लोग शादी में भी कुछ पैसे नहीं दिए थे।
हुँ।
जो मतलब शादी में टेंट-वेंट लगाया लगवाया जाता है लड़कों की तरफ से, सब मेरे पापा ने किया। यहाँ तक ले हाथ गोड़ा भी आया जो अथी होता है, रथ होता है, उन्होंने बोला कि आप भाई साहब करवा दीजिए, पापा ने करवा दिया, पर उन्होंने उसका पैसा भी नहीं दिया। उसके बाद भी पापा सब चुपचाप सब अच्छा बे कहे कि बेटी का शादी किए हैं।
अच्छा, आप जो आप जो बता रहे हैं कि उस घर में फिर से जाना चाहती है, उस घर में आपके साथ इतना बड़ा हादसा हो गया, कैसे उस घर में फिर जाना चाहती हैं आप?
तो ठीक है, आप बताइए हम कहाँ जाएँ? मतलब हम रोड पे रहे। मेरा हसबैंड तो कहता है कि तू अपने माँ-बाप को भी छोड़ दे, यहाँ भी छोड़ दे, तो वो बोलता वो तो बोलता है कि मुझ जाके मर जाऊँ, तो हम आप बताइए हम मर जाएँ?
मतलब पूरी तरह से आपका रास्ता बंद कर दिया गया है।
हाँ, हम कहाँ जाएँ? मतलब माँ-बाप को छोड़ दे, उसको चो वहाँ से निकाल दे, तो रोड पे तो अ, मतलब जो चाहता है वही हम करें ना, तब तो हम ज़िंदा रह सकते हैं ना, या फिर ज़िंदा भी नहीं रह सकते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं किस प्रकार से ये महिला परेशान है कि जाती है शादी करके, उसके बाद ससुर जो है बोलता है कि मेरे साथ संबंध बनाओ, चाचा बोलते हैं मेरे साथ संबंध बनाओ, पति बोलता है कि तुम बनाओ मेरे पापा के साथ संबंध, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा बोलते हैं कि ससुर का है। गजब कहानी यहाँ पर चल रहा है। मतलब एक महिला जाती है शादी करके और उसके साथ बहुत ही घिनौना हरकत किया जाता है। बाकी इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों तक ये पहुंचे, क्योंकि ये जो मामला पूरी तरह से गंभीर मामला है। आए दिन कोई ना कोई घटना देखने को मिलता रहता है कि बहू ने ससुर के साथ किया तो ससुर ने बहू के साथ किया, बहुत सारा मामला देखने को मिलता है। अभी वही मेरे साथ प्रीता है। चलिए इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। बाकी इस वीडियो को आप लोग फेसबुक पेज पर देखना फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।